15वीं सब जूनियर फुटसल नेशनल चैंपियनशिप 2023 राजस्थान फुटसल संघ के आतिथ्य में जयपुर में शुरू हुई। राजस्थान फुटसल संघ के अध्यक्ष आलोक गुप्ता ने बताया कि इस टूर्नामेंट में पूरे देश से 26 राज्यों से 40 टीमों के 300 से अधिक खिलाड़ी भाग ले रहे हैं। राजस्थान फुटसल संघ के उपाध्यक्ष एवं मुख्य समन्वयक नितिन शरद भगेरिया ने बताया कि यूनिराज एल्यूमिनियम फेडरेशन द्वारा पावर्ड इस टूर्नामेंट में मुख्य अतिथि राशि को चेयरमैन एवं यूनिराज एल्यूमिनी फेडरेशन के फाउंडर अध्यक्ष राजीव अरोड़ा ने दीप प्रज्वलन कर टूर्नामेंट का औपचारिक प्रारंभ किया। राजीव अरोड़ा ने कहा कि जयपुर में फुटसल मैच होना गर्व की बात है तथा लड़के और लड़कियों में फुटसल के गेम को लेकर आकर्षण है, यही हमारा उद्देश्य है। फुटबॉल पूरे संसार में सबसे लोकप्रिय खेल है। मीडिया प्रभारी एवं कोऑर्डिनेटर बसंत जैन ने बताया कि कार्यक्रम को आकर्षक बनाने के लिए जयपुर की महिलाओं की दो टीमों द्वारा फ्रेंडली मैच के उद्घाटन के रूप में शुरुआत हुई। कार्यक्रम की ब्रांड एम्बेसडर जया मनराल, जो कि जयपुर लिटिल वाइब्स टीम की कैप्टन है, और दूसरी टीम जयपुर लिटिल मरमेड की कैप्टन ज्योति मिश्रा एवं वाइस कैप्टन सोनल शर्मा थी। ज्योति मिश्रा एवं वाइस कैप्टन सोनल शर्मा थी। जयपुर लिटिल वाइब्स की टीम में captain Jaya Manral, vice captain Hariyali Singh, Sunita Jain, Pahal Sharma, Manisha Sharma, Priyanka Jain, Madhu Varlani, Renu Lamba, Saroj Chaudhary और जयपुर लिटिल मरमेड की टीम में captain Jyoti Mishra, vice captain Sonal Sharma, Simran, Mamta Jaiswal, Mamta Sonia, Sindhu, Priya Singh, Nirmala Jain, Manisha Chaudhary थी। नेशनल फुटसल संघ के अध्यक्ष R S Biyani, founder and MD B D Verma, सचिव रवि वर्मा आदि उपस्थित थे। जयपुर की महिलाओं द्वारा खेले गए मैच में जयपुर लिटिल वाइब्स टीम विजेता रही, जिसने दो शून्य से जयपुर लिटिल मरमेड को हराया। टूर्नामेंट के संयोजक संजय झंवर ने बताया कि टूर्नामेंट तीन आयु वर्ग में हो रहा है। लड़कों में अंडर 14 एवं अंडर 17 और लड़कियों में अंडर 17 वर्ष तक की आयु के खिलाड़ी भाग ले रहे हैं। टूर्नामेंट में कुल 18 मैच होंगे। टूर्नामेंट का समापन रविवार को होगा। विजेताओं को ट्रॉफी दी जाएगी।